जिन्हें सिलाई मशीन भी चलाना नहीं आता वो भी इस ट्रिक से बड़ी सरलता से बहुत ही सुंदर डोरी बना सकेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरुआत करते हैं। नमस्ते, मैं हूं उज्ज्वला और स्वागत करती हूं आप सभी का हमारा हिंदी चैनल CREATIVE FASHION में। यहां पर आप सिलाई से जुड़े सभी वीडियोस फ्री में देख सकते हो। सबसे पहले कपड़े के ऊपर हम पट्टियां काटते हैं डोरी बनाने के लिए। वो पट्टियां हम तिरछे में काटेंगे क्योंकि तिरछे कपड़े में खिंचाव बहुत अच्छा रहता है, जिससे हमारी डोरी बड़ी सरलता से बनती है और अच्छी भी बनती है। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले तिरछे में एक लाइन बना दी है। अब ये जो पट्टी हम काटेंगे उसकी चौड़ाई हमें कंपलसरी डेढ़ इंच रखनी है। डेढ़ इंच या पौने दो इंच भी आप रख सकते हो, लेकिन डेढ़ इंच इनफ है। डेढ़ डेढ़ इंच पर मार्क करने के बाद मैं यहाँ पर एक पट्टी काट कर लूँगी। एक पट्टी कट करने के बाद वही पट्टी हम साइड में रखेंगे, साइड वाले कपड़े में, और इसी तरीके से पट्टियाँ काटते जाएंगे। जितनी लंबी आपको डोरी चाहिए उतनी पट्टियाँ आपको काट कर लेनी है। तो एक एक करके मैं यहाँ पर पट्टियाँ काट रही हूँ। अब यहाँ पर मैंने तीन ही पट्टियाँ ली है, आप चाहो तो इसी तरह से तिरछे में रख के पूरी पट्टियाँ काट सकते हो। बचे हुए कपड़े को मैंने साइड में रख दिया। अब इन पट्टियों को हम तिरछे में जोड़ते हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों को तिरछे में जोड़ना नहीं आता, तो यहाँ पर मैं एक छोटी सी ट्रिक बताऊंगी। तो सारी पट्टियाँ एक दूसरे के ऊपर रखकर इसको सीधा कट कर दीजिएगा और नीचे से भी इसका तिरछा होता है तो उनको भी हम सीधे में कट कर लेंगे। सभी पट्टियों के दोनों ओर मैंने सीधा कट लगाया है। अब देखो एक एक पट्टी मैं आपको जोड़ना दिखाऊंगी। तो इसको हमें इस तरह से रखना है। दो पट्टियों को एक दूसरे के ऊपर इस तरह से रखेंगे और यहाँ तिरछे में हम सिलाई लगाएंगे, मतलब कि एक कोने से दूसरे कोने तक। यहाँ पर यह दूसरा कोना है तो एक कोने से हम शुरू करेंगे। और यहाँ पर सिलाई लगाते समय आप बारीक टाका लीजिएगा, मतलब सिलाई का नंबर कम रखिएगा। अब ये जो ऊपर का एक्स्ट्रा कपड़ा है वो हम कट करेंगे, लेकिन पहले आप जोड़ देखिएगा, बहुत ही अच्छे तरीके से लगा है। अब ये एक्स्ट्रा का कपड़ा हम कट कर देंगे और जो भी यहाँ पर जोड़ का कपड़ा रहता है उसको बीच में से हम इस तरह से निकाल लेंगे और थोड़ा सा नाखून से प्रेस करेंगे ताकि यहाँ पर ये पट्टी प्लेन बैठे और डोरी हमारी जोड़ के ऊपर मोटी ना लगे। इसी तरीके से सारे जोड़ में यहाँ पर जोड़ कर लूँगी। सेम मैंने वैसा ही रखा है जिस तरह से आप वीडियो में देख रहे हो, और मैंने तिरछे में सिलाई लगा दी है। और एक्स्ट्रा का कपड़ा कट करके इस और का जोड़ भी मैं खोलकर, बीच में से खोलकर इसको इस तरह से मैं प्रेस करूंगी। अब ये पट्टी हमारी तैयार है, तो इसको मैंने साइड में रख दिया। अब देखो ये हमारा नोटबुक है, कोई भी बच्चों का पुराना नोटबुक आप यूज़ कर सकते हो। और इसका जो ये सॉफ्ट बॉन्ड है, मतलब इसका जो कवर है वो इस तरह से सॉफ्ट रहना चाहिए।
अब बस इसका छोटा सा हिस्सा हमें कट करके लेना है। जैसे कि देखो ढाई इंच मैंने इसकी चौड़ाई रखी है और साढ़े तीन इंच लंबाई में रखा है और यहाँ से मैं इसको चौकोर बना के कट कर दूंगी। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही में ये वाला बेल बटन दबाइए ताकि हर एक वीडियो की सूचना आपको मिलती रहे। अब जो पीस हमने कट करके लिया है उसे मैं सेंटर में फोल्ड करके लूँगी। तो ये Trick बहुत ही आसान है, आप इसे ज़रूर ट्राई करना। तो देखिए अब हम यहाँ पर देखो ये यहाँ से यहाँ आधा इंच है, तो हम आधा इंच को भी एक लाइन कम इतना नाप लेंगे, ठीक है, मतलब आधा इंच को भी एक लाइन कम। तो देखिए यहाँ पर मैंने आधा इंच को भी एक लाइन कम इतना मार्क किया यहाँ तक, जैसे मैंने आपको बताया, और वहाँ से मैंने एक लाइन बना दी। लाइन बनाने के बाद अभी देखो ऊपर से एक इंच पर मैंने मार्क किया है और दूसरा मार्क मेरा 2.5 इंच मतलब ढाई इंच पर किया है। अब इन दोनों मार्क को मैं इसे और मिला दूंगी। अब ये जो निशान बने हैं दो निशान, बराबर से उसी निशान के ऊपर हमें दो छोटे-छोटे कट्स लगाने हैं। उतने ही कट्स लगाने हैं, उससे ज़्यादा आगे नहीं जाना चाहिए। तो ये दो कट्स मैंने लगा दिए। अब मैं इसको खोल दूंगी और देखिए खोलने के बाद ये दोनों और आपको इस तरह से कट्स नज़र आएंगे। तो ये जो दो कट्स बने हैं इनकी चौड़ाई यहाँ तक रहेगी। तो ये पूरी चौड़ाई अगर हम देखें दोनों कट्स की, तो ये पूरी चौड़ाई हमारी रहेगी पौना पौना इंच मतलब पॉइंट सेवन फाइव इंच, उससे ज़्यादा नहीं रहनी चाहिए। अब ये पट्टी है और पट्टी की ये उल्टी साइड है, तो पट्टी को हमें उल्टी साइड से फोल्ड करना है क्योंकि उल्टी साइड से ही हमारी सिलाई लगेगी। तो इसको मैंने फोल्ड करके लिया और यहाँ से हमें इसको डालना है। तो फोल्ड वाली साइड लाइन की ओर होनी चाहिए। इस तरह से पट्टी को पकड़ना है और नीचे की तरफ रखना है और यहाँ से हम किसी भी नुकीली चीज़ से इसको धीरे-धीरे करके अंदर डालेंगे और इस ओर से इसको निकाल देंगे। तो पट्टी को फोल्ड करके डालना है और फोल्ड वाली साइड लाइन की तरफ रहेगी। अब यहाँ से भी हम इसको अंदर की तरफ डालेंगे। डालते समय जो हमारा कट हमने लगाया है वो ज़्यादा फटना नहीं चाहिए, मतलब ज़्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए, वो वैसा कि वैसा ही रहे और हमें पट्टी भी डालनी है। तो देखो इस तरीके से मैंने पट्टी को डाल कर लिया है। फोल्ड वाली साइड लाइन की ओर रहनी चाहिए। तो ये हमारा अभी रेडी है। अब इसको लगाना कहाँ है, तो देखिए ये हमारा नॉब है और नॉब की ये लाइन है, आपको लाइन दिख रही होगी। उसी लाइन को पकड़ते हुए हमें एक आगे की तरफ लाइन खींचनी है, ठीक है। तो आप वीडियो में क्लियरली देख सकते हो, इस लाइन को पकड़ते हुए मैंने आगे की तरफ इस लाइन को बढ़ा दिया है। अब ये जो हमने पट्टी तैयार करके ली थी, ये पट्टी की लाइन आपको दिख रही है, पट्टी ये लाइन और पट्टी की ये वाली लाइन एकदम बराबर से मिला के रखने हैं।
मतलब नीचे की जो लाइन है उसी लाइन के ऊपर ये पट्टी की लाइन आनी चाहिए। इस तरीके से आपको इसे रखना है। और फिर टिस्को टेप या फिर जो भी आपके पास चिपकाने वाली चीज़ है उससे उस कागज़ की पट्टी को फिक्स करना है। सिर्फ कागज़ के पट्टी के ऊपर ही मैंने चिपकाया है और वो मशीन के ऊपर चिपका दी है। जो हमारी कपड़े की पट्टी है उसके ऊपर हमारा टिस्को टेप नहीं जाना चाहिए, मतलब पट्टी जो है वो आगे पीछे करती रहनी चाहिए। तो बस कागज़ के ऊपर मैंने वो लगा दिया है और पट्टी देखो आगे पीछे हो रही है, पट्टी के ऊपर कोई मैंने टेप नहीं लगाया है। तो देखिए यहाँ पर हमारी जो सुई है मशीन की वो यहाँ से इस लाइन में चलेगी और उसी हिसाब से हमने इस कागज़ को टेप लगाकर सेट कर दिया है। तो आप अगर आपको ज़्यादा चौड़ाई वाली डोरी चाहिए या फिर ज़्यादा चौड़ाई वाली सिलाई चाहिए तो उस हिसाब से आप उस कागज़ के टुकड़े को राइट में या लेफ्ट में एडजस्ट करके रख सकते हो अपने हिसाब से। अब देखो यहाँ पर ये पूरा सेट हो चुका है और अब हम सिलाई चलाने वाले हैं।
अब आप देख सकते हो इस Trick से बिल्कुल एक लाइन में हमारी सिलाई आ रही है, ना दाएँ भागेगी ना बाएँ भागेगी, ना ही हमें कपड़े को एडजस्ट करना पड़ेगा, क्योंकि ये, ये जो Trick है ये पूरा काम अपने आप कर रही है। बस हमें क्या करना है, डबल फोल्ड करके कपड़े को छोड़ना है, जैसे कि आप देख सकते हो। तो बस आपको यहाँ पर फुट पैडल चलाना है, बाकी सारा एडजस्टमेंट, बाकी सारा बैलेंस ये Trick संभाल लेगी।
अब यहाँ पर देखो ये जो जोड़ आता है ना, तो जोड़ को हमें एकदम फ्लैट करके छोड़ना है यहाँ से, क्योंकि वरना अगर ये एक दूसरे के ऊपर जोड़ चढ़ के जाएगा तो वहाँ पर हमारी डोरी जो है वो मोटी हो जाएगी। तो बस उसको फ्लैट करके यहाँ पर भी इसको एक बार फ्लैट करके लेंगे। जहाँ पर जोड़ है वहाँ पर बस हमें इस तरह से एडजस्ट करके इसको छोड़ना है।
अब यहाँ पर मैंने वाइट धागा यूज़ किया है क्योंकि वीडियो में आपको क्लियर सिलाई दिखे, लेकिन आपको मैचिंग धागा यूज़ करना है।
तो इसी तरीके से अगर कोई भी पट्टी के ऊपर आपको सीधी सिलाई लगानी है तो आप इस Trick का यूज़ कर सकते हो। बस जितनी पट्टी की चौड़ाई है ना उतना कट हमारा आना चाहिए। जैसे कि हमारी डेढ़ इंच चौड़ी पट्टी थी, उसका फोल्ड करके वो पट्टी हो गई है पौना इंच की, तो हमने पौना पौना इंच के दो कट्स लगाए हैं। तो देखिए ये हमारा पूरी सिलाई यहाँ पर हो गई और ये बहुत अच्छे से सिलाई हो गई है। अब ये लास्ट में जो ये किनारे से सिलाई जाती है तो वो हम बाद में कट कर देंगे। तो बाकी आप सिलाई देख सकते हो बिल्कुल एक लाइन में सिलाई आई है, कहीं पर भी कहीं पर भी ये टेढ़ी नहीं हुई है, एकदम एक लाइन में हो गई है और हमारी जो डोरी है वो बिल्कुल एक जैसे बन जाएगी और बिल्कुल पतली बन जाएगी। अब देखो ये जो कागज़ का टुकड़ा है ये मैं इसको संभाल के रखूँगी, क्योंकि आगे जाके अगर फिर भी डोरी बनानी होती है तो हम इसको फिर से लगा देंगे। तो इसको मैं साइड में रख देती हूँ। यहीं पर वीडियो ख़त्म नहीं होता क्योंकि डोरी पलटने का भी एक बहुत सुंदर Trick मैंने बताया है, तो आप वीडियो को कंटिन्यू देखिएगा। तो यहाँ पर देखिए अभी डोरी पलटने की बारी आती है।
यहाँ से इसको एक छोटा सा तिरछा कट लगाएंगे इस तरीके से। कट लगाने के बाद यहाँ पर जो ये सिलाई होती है वो एक इंच तक हमें निकालनी है सुई की मदद से। बस एक इंच तक ही निकालनी है, उससे ज़्यादा निकालने की ज़रूरत नहीं है। सिलाई मैंने निकाल दी है। अब हमें सुई में धागा डालकर लेना है और फिर हम यहाँ पर एक टाका देंगे। ये जो नोक आपको दिख रहा है उसी नोक के ऊपर हमें यहाँ पर एक टाका लगाना है और इस तरह से एक गांठ लगा देंगे। अब ये जो नोक है इसको देखिए इस तरह से एक और एक हम टाका लगा देंगे ताकि ये अच्छे से पक्का बन जाए, क्योंकि जब हम डोरी को पलटते हैं तो अंदर जाकर ये गांठ निकल ना जाए। तो ये पक्का हो गया। अब ये जो नोक है इस नोक को हम इस साइड से अंदर की तरफ डालेंगे जहाँ से हमने सिलाई निकाली थी। तो इससे क्या होता है, जब भी हम डोरी पलटने के लिए सुई अंदर डालते हैं तो यहाँ से जल्दी वो अंदर की तरफ नहीं जाता नोक। तो इस Trick से ये बहुत जल्दी अंदर चला जाता है और हमें डोरी पलटने में आसानी होती है। तो देखिए नोक को मैंने सुई से पहले से ही थोड़ा सा अंदर की तरफ डाल दिया ताकि बाद में परेशानी ना हो। और फिर मैंने सुई का जो पिछला हिस्सा है, सुई का पिछला हिस्सा हमें अंदर की तरफ डालना है इस तरीके से, ये देखिए। और फिर हमें उसी तरीके से जिस तरह से हम नाड़ा वगैरह डालते हैं हमारे पजामे में, उसी तरीके से सुई को आगे की तरफ बढ़ाना है और पीछे से इसको सीधा करते जाना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने सुई को आगे की तरफ लिया है। अब यहाँ पर जो भी ये चुन्नटे यानी झोल आता है उस झोल को हमें पीछे से पूरा निकाल देना है। मतलब कपड़े को, उंगलियों को गीला किया है मैंने, जिस उंगलियों से मैं कपड़े को पीछे की तरफ खींच रही हूँ उनको गीला करना है ताकि कपड़ा अच्छे से पकड़ में आ जाता है और इसको पीछे की तरफ इस तरह से लेते जाना है। अब देखो ये नोक बहुत अच्छे तरीके से अंदर की तरफ चला गया है। इससे अब बहुत ज़्यादा आसानी होगी सुई को आगे की तरफ ले जाने के लिए। तो अब हम यहाँ पर सुई को आगे की तरफ लेके जाएंगे और जितनी भी चुन्नटें पीछे की तरफ आती है उन चुन्नटों को नीचे की तरफ हम लेके इस तरह से कपड़े को खिसकाते जाएंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो ये करते समय उंगलियों को थोड़ा-थोड़ा सा अगर आप गीला करते हो, जिन उंगलियों से आप कपड़े को खींचते हो उन उंगलियों को गीला करते हो तो ये बहुत आसान होता है। अब देखो सुई का जो नोक है वो डोरी के सॉरी पट्टी के दूसरी तरफ निकल चुका है और ये देखिए ये डोरी का नोक भी बाहर आ गया। अब बस हमें कपड़े को इस तरह से पीछे की तरफ खींचते जाना है और आगे से डोरी को बाहर की तरफ निकालते जाना है। तो ये पूरी डोरी हमारी एकदम पलट गई है। तो आपको ये Trick कैसी लगी मुझे कमेंट करके आपको ज़रूर बताना है और वीडियो आपको अगर सच में अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। तो यहाँ पर देखिए डोरी बिल्कुल एक जैसी तैयार हो गई है। आप इस Trick को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखना। Bye bye.